Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में देखेंगे हम गणित के प्रश्न। तो प्रश्न स्क्रीन पर लिखा हुआ है, निम्न समीकरण में x का मान ज्ञात करें। ये आपको एक समीकरण दिया गया है, इस x का मान हमको पता लगाना है क्या आएगा। ठीक है, देखिए यहां पर दे रखा है सोलह माइनस चार, तो सोलह में से अगर माइनस कर देंगे हम चार तो कितना आ जाएगा बारह गुने तेरह माइनस छह, अगर तेरह में से छह माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा सात डिवाइडेड बाई एक्स, ठीक है, और बराबर बारह, यही दे रखा है। अब यहां पे क्या होगा, बराबर के इधर बारह और बराबर के इधर बारह, तो बारह से बारह ये कैंसिल हो गया, बचा क्या आपके पास सात, और ये डिवाइड में एक्स, डिवाइड में है ना एक्स, एक्स से भाग देना है, तो मैं क्या करूंगा यहां एक्स से भाग दे दूंगा। ठीक है, एक्स से भाग दे देंगे। अब यहां पे कुछ करना है आपको, कुछ नहीं करना, x का मान कितना आ गया, सात आ गया। ठीक है, x से सात में भाग देना है, x का मान सात आ गया। कैसे आ गया मैं बताता हूं। आपका सात बट्टे एक्स है, इसे क्या करेंगे एक बट्टे एक से, एक बट्टे एक से गुना कर देंगे, तो एक का गुना सात से होगा तो सात, और x का गुना एक से होगा तो x, तो बराबर के इधर आ जाएगा x, तो x का मान सात आ गया, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही। आसानी से प्रश्न समझ में आ गया, किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ बिल्कुल भी नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि 19x square बराबर 100 स्क्वायर माइनस 90 स्क्वायर है तो x का मान ज्ञात करें। देखिए प्रश्न को देखते ही उस पर टूट पड़ो। टूट पड़ने का मतलब है उसमें क्या क्या लॉजिक लग रहा है, कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, क्या ट्रिक लग रहा है, एक साथ प्रश्न के ऊपर टूट जाइए आप। जैसे कि यहां पर मैं इसे ध्यान से देखूंगा तो a square minus b square का ये फॉर्मूला बन पा रहा है। A square minus b square है या नहीं? बिल्कुल है। तो a square minus b square किसके बराबर होता है, a plus b into a minus b, ये होता है। ठीक है, बस इसी को सॉल्व कर लीजिए। अब हमारे पास यहां पर क्या है, उन्नीस एक्स स्क्वायर बराबर, ये क्या है हमारा a square minus b square, तो यहां पर a square minus b square हो वहां हम इसको लिख सकते हैं। ठीक है, ए प्लस बी, ए मेरा सौ, बी मेरा नब्बे, दोनों को जोड़ के लिखूंगा ए प्लस बी तो एक सौ नब्बे हो जाएगा। ठीक है, इन टू है फॉर्मूले में, इन टू आ जाइए। फिर ए माइनस बी, ए में से बी को घटा दो, ए में से घटा दूंगा बी को, यानी कि सौ में से नब्बे को घटा दूंगा, कितना बचेगा, दस बचेगा। ठीक है, अब देखिएगा उन्नीस से उन्नीस एक बार में गया और एक ही जीरो गुने दस है ये, इधर क्या बचा, एक्स स्क्वायर बचा। ठीक है, अब x बराबर दस गुने दस कितना हो गया, ये सौ हो गया, और ये वाला जो स्क्वायर है बराबर के इधर आएगा तो इसके ऊपर रूट लग जाएगा, तो x बराबर कितना हो गया, हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना होता है, दस होता है, x का मान दस, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही।
आसानी से समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि x माइनस रूट एक्स बराबर नब्बे है तो रूट एक्स का मान ज्ञात करें। इस रूट एक्स का मान हमें ज्ञात करना है। दस, नौ, सौ, इक्यासी क्या होगा? देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं क्लियर कि इन चार ऑप्शन में से कोई x का मान होगा, होगा कि नहीं। तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं सबसे पहले ये कर सकता हूं कि पहला ऑप्शन चेक करके देख लूं, दूसरा ऑप्शन चेक करके देख लूं, ऐसा मैं कर सकता हूं, ठीक है। तो चलिए मैं क्या करूंगा, x की जगह पहला ऑप्शन ले लेता हूं, दस रख के देख लेता हूं। x की जगह दस रखूंगा, माइनस का रूट x की जगह दस रखूंगा बराबर नब्बे। भैया देखिए दस माइनस रूट दस नब्बे के बराबर हो जाएगा क्या? हो ही नहीं सकता। क्या हो जाएगा भाई, हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, मुझे ये बता दीजिए आप। x माइनस रूट दस बराबर नब्बे के हो जाएगा? हो ही नहीं सकता, ठीक है। हमें रूट एक्स का मान बताना है। अब यहां पर एक कंडीशन समझिए, एक कंडीशन हमसे पूछा है रूट एक्स का मान, रूट एक्स का मान हमसे पूछा है। रूट एक्स का मतलब है कि देखिए इधर मैं आपको समझा दूं कि रूट एक्स बराबर हंड्रेड जैसे कि, ठीक है। तो इसका देखिए क्या होगा, यहां पे x रूट हटेगा तो स्क्वायर बराबर, इसको हम सॉल्व करेंगे, मतलब स्क्वायर रूट में सौ है तो इसका मतलब क्या है, दस का स्क्वायर सौ होता है। भाई इस रूट हटेगा, भाई स्क्वायर रूट मैंने सॉल्व कर लिया दस, लेकिन दस का स्क्वायर कितना होता है, सौ होता है कि नहीं होता, दस का स्क्वायर सौ होता है। ऐसे ही यहाँ पे रूट एक्स का मान आपको फाइंड करना है, तो कैसे फाइंड होगा, समझ में आया नहीं आया अभी तक प्रश्न? अगर अभी तक समझ में नहीं आया है, देखिए यहां पे क्या रखेंगे आप, सौ, एक्स का मान क्या रखेंगे सौ, माइनस रूट एक्स का मान, भाई रूट एक्स का मान कितना है सौ, बराबर नब्बे, ये तो सौ ही रहेगा, माइनस, अब इसको मैं सॉल्व करूं तो सौ का स्क्वायर रूट क्या होता है दस, दस बराबर नब्बे, तो सौ में से दस घटा दूंगा तो ये नब्बे के बराबर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? बिल्कुल, आप बोलेंगे सर बिल्कुल आ जाएगा। तो हमारा क्या है, हमसे पूछा है कि रूट एक्स का मान, रूट एक्स हमने कितना रखा, हंड्रेड रखा, ठीक है। रूट एक्स हमने कितना रखा, हंड्रेड रखा रूट एक्स, लेकिन हंड्रेड रखने के बाद इसको भी हमने सोल्व किया है, हंड्रेड का स्क्वायर रूट हमने निकाला तो दस आया, हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना निकाला, दस आया, तो दस ही आपका बिल्कुल सही आंसर है। आप बोलेंगे सर हमने रूट, हमने तो सौ रखा है, हमने रूट एक्स का मान सौ रखा है, सौ रखा है, लेकिन जब हमने इसको सॉल्व किया तो इसका मान दस आया ना, दस ही तो आया है, तो दस आपका सही जवाब है। समझ में आया? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि x प्रतिशत का पंद्रह प्रतिशत बराबर वन पॉइंट टू प्रतिशत है तो x का मान क्या है? देखिए x प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, का का मतलब गुना, पंद्रह प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब बटे में सौ बराबर एक दशमलव दो प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब बटे में सौ। ठीक है, x का मान हमको यहां बता देना है इसका। अब यहां से ये दशमलव को जैसे ही मैं हटाऊंगा तो दशमलव के बाद में एक संख्या तो नीचे एक जीरो और लग जाएगा, लग गया। अब देखिए ये बारह हो गया, दशमलव हटने के बाद ये हो गया बारह। अब सीधे सीधे दो जीरो से पहले तो मैं दो जीरो ये कटा लेता हूं, कट गया, यहां बचा दस। अब देखिएगा यहां पर भी मैं आपको कटा के दिखाऊंगा कि एक जीरो से यहां पर एक जीरो और ये कट जाएगा, कट गया। पांच दूने का दस, पांच त्रिक का पंद्रह ये कटेगा, कटेगा। अब दो से बारह कटेगा छह बार में कटेगा। अब देखिए दो से बारह छह बार में कट गया, ठीक है, दो से बारह छह बार में कट गया। अब यहां पे तीन से छह कट जाएगा दो बार में, तीन से छह कट जाएगा, नहीं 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 गलती हो गई, दो का छह, दो का बारह में गुना होगा, तीन से बारह कटेगा भाई, तीन से बारह कटेगा चार बार में, गलती हो गई, तीन से बारह चार बार में कटेगा क्योंकि नीचे से कटेगा नहीं, ऊपर गुना होगा, ठीक है, नीचे से कटेगा नहीं गुना होगा, नीचे से कटेगा नहीं गुना होगा, तो दो चौके आठ, गलती हो गई दोस्तों। यहां पर देखिए मैं आपको फिर से बता दूं, जैसे कि x प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब बटे में सौ, का का मतलब गुना, पंद्रह प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब बटे में सौ बराबर एक दशमलव दो प्रतिशत के है। दशमलव हटाएंगे एक जीरो हो जाएगा, ठीक है, जीरो हो गया ना, दो जीरो से सीधे सीधे दो जीरो कटा लो, फिर एक जीरो से ये वाला जीरो भी कटा लो, पांच दूने का दस, पांच त्रिक का पंद्रह। अब ये बारह है ना, तो तीन से बारह कटेगा, तीन चौके बारह चार बार में, क्योंकि बराबर में कट जाता है आपने सामने, जैसे हमने जीरो से जीरो बराबर में नीचे नीचे काट दिया, ऐसे ऊपर ऊपर कट जाता है, लेकिन इसका इसमें गुना होगा तो दो चौके कितना हो गया, आठ हो गया। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है, नीचे से जब ऊपर ऐसे गुना करते हैं बराबर किस तरफ तो उसमें गुना होता है, लेकिन आमने सामने कटती है। आठ आपका सही जवाब। समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि समीकरण x square minus six k x plus five बराबर जीरो का मूल फाइव है तो के का मान क्या है। देखिए आपसे कहा गया है कि मूल फाइव है, मूल फाइव का मतलब क्या है, x की वैल्यू आपको दे रखी है पांच, x की वैल्यू आपकी पांच है, ठीक है, मूल फाइव का मतलब, लेकिन k की वैल्यू नहीं दे रखी, k का मान हमें निकालना है, ठीक है। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं x square minus six k x plus five equal to zero. X का मान फाइव है तो मैं फाइव रखूंगा, फाइव का स्क्वायर करूंगा तो पच्चीस माइनस छह के एक्स, एक्स का गुना एक्स का मतलब फाइव है, एक्स का मान फाइव है, प्लस का फाइव इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब देखिएगा प्लस का पच्चीस प्लस का पांच तो प्लस का तीस हो जाएगा, माइनस का छह के गुने पांच बराबर का जीरो। ठीक है, ये दे रखा है। अब देखिएगा पांच गुना पांच का गुना छह से होगा तो पांच छक्के तीस, तो तीस और माइनस का तीस आएगा क्योंकि माइनस की संख्या से गुना होगा तो पांच छक्के तीस, तीस के बराबर जीरो। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर क्या हो रहा है प्रश्न में उसको आप ध्यान से देखिए। ध्यान से जब जब आप देखेंगे तो आपको क्या लगेगा कि जब यहां से, जैसे कि ये मैं आपको बता दूं सीधा सीधा कि प्लस का तीस माइनस का तीस अगर मैं कटा देता हूं, प्लस का तीस माइनस का तीस कटेगा, लेकिन ये इसके साथ गुना में है, ये इसके साथ गुना में है, तो इधर नहीं कटेगा तो इधर आके कटेगा। ठीक है, जब इधर नहीं कटेगा तो इधर आके कटेगा। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, ये मेरे पास प्लस का तीस, ये माइनस का तीस तो था मेरे पास तीस के, ठीक है, ये प्लस का तीस इधर आके क्या हो जाएगा, बराबर के इधर आके माइनस का तीस, तो माइनस से माइनस गया, ठीक है, और क्या हो जाएगा, तीस से तीस चला जाएगा एक बार में। तो के की वैल्यू क्या आ गई, के की वैल्यू आ गई आपकी एक। ये आपका सही जवाब, बी ऑप्शन बिल्कुल सही। भाई तीस से तीस एक बार में तो कटेगा, के की वैल्यू एक आ गई। ये आपके प्रश्न का सही जवाब है। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न आसानी से समझ में आ गया, किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ बिल्कुल भी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।